Hello everyone, this is Subhasis. आज हम लोग ऑप्शन सेलिंग का सेकंड पार्ट में जाने वाले हैं, which is going to be probability. Option selling probability में कैसे काम आता है इन डिटेल्स में हम लोग सीखने वाले हैं। फर्स्ट टॉपिक हम लोग का क्लियर हुआ था, अभी हम लोग ऑप्शन प्रोबेबिलिटी के ऊपर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट थिंग, दो लाइन हमेशा लाइफ के अंदर ध्यान में रखना। फर्स्ट हो जाता है option buying is all about risk to reward and option selling is all about probability. At least for me, मैं इस तरीके से प्लान करता हूँ। जब भी मैं ऑप्शन बाय करता हूँ मैं सोचता हूँ 1:3 1:4 इस तरीके से मिलना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे मैं रिस्क टू रिवॉर्ड मेंटेन करता हूँ, क्योंकि उसका प्रोबेबिलिटी कम है। जब ऑप्शन सेल करता हूँ प्रोबेबिलिटी थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो उसके लिए मैं रिस्क टू रिवॉर्ड भले कम कर सकता हूँ और इस तरीके से प्लान होता है। तो option selling is all about probability. एक पॉइंट ध्यान में रखो, प्रोबेबिलिटी क्या होता है। देखो सिंपल टर्म्स में अगर बताऊँ, इसके ऊपर एक डिटेल्स में एक वीडियो बनाऊंगा जो आपको इंटरेस्टिंग लगेगा साइकोलॉजी सीरीज के अंदर, लेकिन आज थोड़ा सा हम लोग समझ जाते हैं। अगर मैं आपको बताऊँ कि नहीं इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का मैच होने वाला है, तो आपको मन में ये समझ में आ रहा होगा कितना एग्जैक्ट प्रोबेबिलिटी होगा ये नहीं पता, लेकिन ये आपको पता है कि नहीं इंडिया थोड़ा सा स्ट्रांग टीम है और बांग्लादेश थोड़ा सा कंपैरेटिवली थोड़ा सा लो टीम है, मतलब स्ट्रांग नहीं है। तो हम लोग प्रोबेबिलिटी बोल सकते हैं कि नहीं मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी ये है कि नहीं इंडिया जीत सकता है। I hope ये पॉइंट आप समझ में आ रहा होगा। तो आपको बस maximum, that doesn't mean that कि इंडिया हार नहीं सकता। बहुत टाइम ऐसा हुआ है, कोई भी मैच में ऐसा हो सकता है कि नहीं बहुत जो खराब खेलने वाला टीम वो हाईएस्ट जो अच्छा टीम है उसको भी हरा सकता है। It's just a probability कि नहीं आप अगर let's say India team के ऊपर सोच रहे हो कि इंडिया जीतेगा, तो फिर आपको चांसेस है कि नहीं हाँ आपका जो थॉट प्रोसेस है, आपका जो प्लान था वो सक्सेसफुल हो सकता है, क्योंकि इंडिया प्रोबेबिलिटी वाइज थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम है। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। मार्केट के हिसाब से अगर देखेंगे, जब ऑप्शन सेलिंग का बात आ जाता है, ओके, ऑप्शन सेलिंग मतलब क्या होता है, मतलब आप ये सोच रहे हो कि नहीं मार्केट एक कंडीशन, लास्ट वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि नहीं कंडीशन को आप डिफेंड करो। इमेजिन करो मार्केट अभी चल रहा है let's say कि नहीं 44,000 के आसपास banknifty चल रहा है, हम लोग इसको समझते हैं 44,000 के banknifty चल रहा है। आपका प्लान ये है कि मार्केट 44,500 नहीं आना चाहिए। That means यहाँ से 500 पॉइंट ऊपर का अगर आप कुछ कॉल शॉर्ट कर रहे हो उसका प्रीमियम रेट से 50 रुपये है। अगर मार्केट 44,500 तक नहीं पहुंचा तो ये 50 रुपये आपको पूरा अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि आपका जो कंडीशन था, आपने जिसको डिफेंड किया था 44,500 नहीं आना चाहिए, वो कंडीशन डिफेंड हो चुका है और आपको पैसा मिल सकता है। लॉसेस कब होगा, ये जब 500 550 हो सकता है। That doesn't mean that कि नहीं हाँ आपको अगर आप बोले हो कि नहीं हाँ 44,500 जाएगा नहीं तो मार्केट 600 700 नहीं जा सकता, जा सकता है, लेकिन अगर उसके नीचे कहीं पे भी क्लोज करे चांसेस है आपको पैसा मिल सकता है। That means in this case आपके पास प्रोबेबिलिटी क्या होता है। देखिए मार्केट अगर let's imagine A point से स्टार्ट होता है, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, मार्केट कहाँ जा सकता है, मार्केट इधर ऊपर जा सकता है या मार्केट नीचे जा सकता है। कोई बोलेगा सर साइडवेज चला गया, तो हाँ मोर और लेस इधर ये थोड़ा सा पॉजिटिव में क्लोज होगा या फिर थोड़ा सा नेगेटिव में क्लोज होगा। तो that means market का जो प्रोबेबिलिटी होता है, मार्केट कहाँ जाने वाला है, 50-50 चांसेस है कि नहीं मार्केट इधर ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। ऑप्शन सेलिंग का प्रोबेबिलिटी क्या है, ध्यान से सुनना ये लाइन। ऑप्शन सेलिंग का प्रोबेबिलिटी क्या होता है, आप अगर 44,500 का कॉल शॉर्ट किए हो, 44,000 में मार्केट पड़ा हुआ है। दो चीजें हो सकती है, मार्केट 44,000 में अभी स्पॉट है, इधर यहाँ से ये ऊपर जा सकता है, करेक्ट, 44,500 के ऊपर निकल गया, ये लेवल हम लोग का 44,500 के ऊपर निकल गया। और एक कंडीशन हो सकता है जहां पे मार्केट साइडवेज हो जाए, मोर और लेस थोड़ा सा ऊपर क्लोज करे या फिर थोड़ा सा नीचे क्लोज कर सकता है। 44,000 हो सकता है 44,050 में क्लोज करे, हो सकता है 44,060 70 में क्लोज करे, या फिर let's say कि नहीं 44,000 से 50-60 रुपए नीचे क्लोज करे, that mean sideways है। और एक कंडीशन हो सकता है मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ जा सकता है, जैसे हम लोगों ने प्लान किया था स्पॉट के प्राइस में कल प्रोबेबिलिटी क्या है, मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, 50-50, क्योंकि थोड़ा सा इधर ऊपर जा सकता है नीचे जा सकता है, या फिर पूरा स्ट्रेट वे में ऊपर जा सकता है या कंटिन्यूसली नीचे जा सकता है। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। तो that means अभी आपको समझ में आ रहा होगा इन this case अगर मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मूव किया 44,500 तो that means आप यहाँ पे लॉस करोगे। क्यों लॉस करोगे? क्योंकि मार्केट आपके अगेंस्ट में जा रहा है, आपका जो कंडीशन था मार्केट के ऊपर 44,500 नहीं टच करना चाहिए, उसके ऊपर निकल गया और इसके लिए आप लॉस करोगे। सेकंड कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे साइडवेज अगर मार्केट चला गया, you know कि नहीं अगर 44,000 में एक 44,500 के नीचे एक टिक भी क्लोज करे या फिर 500 में भी क्लोज करे, आपको पूरा 50 रुपए मिलने वाला है। That means in this case आप प्रॉफिट कमाने वाले हो। अगर मार्केट यहां से नीचे की तरफ मूव किया तो भी 44,500 नहीं आने वाला है, बिलो कहीं पे भी चला जाए ये नहीं हो सकता। ऑप्शन बाइंग में क्या होता है, अगर आपने 44,000 कहीं पे पीई बाई किया है तो मार्केट अगर तेजी से आपके फेवर में जा रहा है तो आपको बड़े प्रॉफिट मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट आपका फिक्स हो गया, लेकिन प्रोबेबिलिटी क्या हुआ, मार्केट नीचे भी चला जाए आपको प्रॉफिट होगा। That means आप यहाँ पे मार्केट अगर आपके फेवर में जा रहा है, कंटिन्यूसली जा रहा है तो भी आपको प्रॉफिट मिल सकता है, भले आप गलत हो लेकिन मार्केट स्लो एंड स्टडी जाए या फिर आपका एक्सपायरी डे से पहले मार्केट अगर आपके फेवर में रहे तो भी आप प्रॉफिट कमा सकते हो। That means यहाँ पे आपका एक बार लॉस हो सकता है अगर मार्केट आपके अगेंस्ट में कंप्लीटली मूव किया, that is SL, and उसके बाद अगर साइडवेज गया एंड नीचे आया it's a profit. लेकिन जहां पे प्रोबेबिलिटी हाई है वहां पे प्रॉफिटेबिलिटी कम हो गया, यहाँ पे 50 रुपए का ही प्रॉफिट मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। कोई बोलेगा सर रोल ओवर करूंगा and all, it's a separate part. लेकिन अगर आपने 44,500 शॉर्ट किया है मैक्सिमम आपको 50 रुपए ही मिलेगा, मार्केट साइडवेज जाए आपको प्रॉफिट मिलेगा, मार्केट नीचे जाए आपको प्रॉफिट मिलेगा। अगर 100% का प्रोबेबिलिटी हम लोग देखेंगे कहीं ना कहीं 66% टाइम आप लोग यहाँ पे जीत सकते हो, मतलब प्रोबेबिलिटी है मोर देन 60-65% का प्रोबेबिलिटी है जहां पे मार्केट साइडवेज भी रहेगा तो भी आप पैसा कमा सकते हो। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। इसलिए बार बार आप लोग बोलते हैं कि नहीं मैक्सिमम टाइम ऑप्शन सेलर पैसा कमाता है जस्ट because कि नहीं प्रोबेबिलिटी उसके फेवर में है। ये पॉइंट तो क्लियर हो गया। तो प्रोबेबिलिटी is most important. उसके बाद अगर आप लोग देखो उसके लिए उन लोग रिस्क टू रिवॉर्ड ज़्यादा फॉलो नहीं करने से भी प्रॉफिटेबल रहते हैं। क्यों? क्योंकि बाय डिफॉल्ट उनको अगर 60-65% का एक्यूरेसी वाला सेटअप मार्केट ही बना के दे रहा है तो 1:1 1:2 भी फॉलो करेंगे तो भी पैसा बन सकता है। आने वाले टाइम में रिस्क टू रिवॉर्ड के ऊपर बात करेंगे, लेकिन एक हाइपोथेटिकली आपको एक आइडिया लग गया है कि नहीं हाँ मार्केट में 66% चांसेस है, प्रोबेबिलिटी है कि नहीं हाँ आप पैसा कमा सकते हो। और एक पॉइंट ध्यान में रखो, जहां पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है वहां पे पैसा ज़्यादा लगता है। ये बहुत सारे लोग गलत फहमी में रहते हैं कि नहीं हाँ ऑप्शन सेलिंग बहुत ईजी है, पैसा ज़्यादा लगता है, और वहाँ पे रिस्क अनलिमिटेड हो जाता है। जहाँ पे ऑप्शन बाइंग में लिमिटेड रिस्क है, यहाँ पे 500 में हो सकता है 500 1000 पॉइंट चला जाए। अगर आप यहाँ पे अपना प्रॉफिट एंड लॉस, सॉरी आपका लॉस अगर कैप नहीं करोगे, 44,000 चला गया, 44,900 अगर इमेजिन करो चला गया, 400 रुपये आपने लॉस कर दिया, फिर उसके बाद आप 4-5 बार trade करके 50-50 बार आप अगर 8 या 9 बार trade करने के बाद जाके ये रिकवर होगा। इसके लिए मैं बोलता हूँ कि नहीं, अगर आपका प्रोबेबिलिटी भले आपके फेवर में हो, लेकिन आप अगर एसएल लगाना नहीं जानते हो मार्केट के अंदर तो option selling can be disaster. अगर आप एसएल लगाते हो सही जगह पे, आपने निकाल देते हो, फिर नया पॉइंट लेना स्टार्ट करते हो, री एंट्री सीखे हो, तब थोड़ा सा ये ईजी रहता है। और एक पॉइंट ध्यान में रखो, जहां पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है वहां पे पैसा ज़्यादा लगता है एंड आपको पॉइंट्स कम मिलते हैं। अभी और एक इंटरेस्टिंग एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। इन्वेस्टिंग में लोग बोलते हैं कि नहीं पैसा अच्छा बनता है, ऑप्शन सेलिंग में बोलते हैं, इन्वेस्टिंग में बोलते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है आज नहीं तो कल मार्केट ऊपर जाने का चांसेस are very high. अगर आप इमेजिन करो 10 स्टॉक खरीद के रख लिए ये सोचकर कि नहीं आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा मार्केट एंड मैं पैसा कमा लूंगा, चांसेस कितना है कि नहीं 10 के 10 स्टॉक फेल हो जाएंगे। चांसेस are very rare कि नहीं हाँ 10 के 10 स्टॉक फेल हो जाएंगे। कुछ लोग बोलेंगे सर हाँ चांसेस है, प्रोबेबिलिटी है, सर मैंने बहुत खराब स्टॉक रखे थे, 10 के 10 स्टॉक फेल हो गए, कुछ XYZ stock का नाम बताएंगे फेल हो गए। अगर प्रोबेबिलिटी और ऐड करना है तो चलो nifty 50 के टॉप 10 स्टॉक रख लो। टॉप 10 nifty 50 के अंदर हो सकता है एक या दो स्टॉक येस बैंक बन जाए या फिर nifty 50 स्टॉक से निकल जाए, लेकिन 3 4 5 स्टॉक होंगे जो हमेशा टॉप में रहेंगे, या फिर आज नहीं तो कल ऊपर जाएंगे, या फिर एक स्टॉक ऐसा होगा जो nifty 50 में अगर बन गया 10 साल के लिए, जो आपने 10 में वेटेजेस में खरीदा होगा ब्लू चिप के अंदर, वो आपको पैसा दे सकता है। होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। लेकिन इसके लिए पैसा ज़्यादा चाहिए कि आपको एक स्टॉक अगर खरीदना है पूरा क्वांटिटी देना पड़ेगा। जैसे ऑप्शन सेलिंग अगर आपको करना है तो पूरा प्रीमियम देके आपको खरीद के रखना पड़ेगा 1 लाख, अगर मार्जिन बेनिफिट लोगे तो 60-70 आने वाले टाइम में हम डिस्कशन करेंगे। That mean जहां पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होता है वहां पे थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लगता है एंड पेशेंसली आपको वेट करना पड़ता है, क्योंकि मार्केट को आप इन्वेस्टिंग करो, मार्केट को आप वेट कर रहे हो, टाइम देने के लिए वेट कर रहे हो कि नहीं लॉन्गर टर्म में प्रॉफिट देगा, फिर उसके अंदर कंपाउंडिंग एंड ऑल आ जाता है। इसके लिए बहुत सारे लोग ऑप्शन सेलिंग प्रीफर करते हैं या फिर थोड़ा सा इन्वेस्टिंग प्रीफर करते हैं, क्योंकि लॉजिकली अगर देखेंगे इन्वेस्टिंग में नो डाउट सबसे ज़्यादा पैसा मिल सकता है अगर आप लॉन्गर टर्म के होल्ड करो एंड या फिर प्लान करो, let's say कि नहीं कुछ अच्छे क्वांटिटी में प्लान करो। अभी अगर हम लोग देखेंगे ऑप्शन सेलिंग के ऊपर आपको ये कंफर्म हो गया प्रोबेबिलिटी किस तरीके ऊपर काम करता है। फर्स्ट थिंग, और एक बार मैं आपको बता देता हूं तो आपको इंटरेस्टिंग रहेगा, फिर हम लोग धीरे धीरे टॉपिक ले लेंगे। क्योंकि एक पॉइंट ध्यान में रखो, हमेशा एक बिजनेस को इन डिटेल्स में समझने का कोशिश करो। कभी भी आप ये उठ के मत आ जाओ कि नहीं कल सुबह हाँ मेरे पास 10 लाख है तो चलो रेस्टोरेंट खोल लेते हैं, कोई एक ऐसा बिजनेस खोल लेते हैं जहाँ पे पैसा मिल जाएगा। इस तरीके का अगर आप trading बिजनेस को सोच रहे हो कि नहीं हाँ 10 लाख मेरे पास है या फिर मैं लोन ले लूँगा 5 लाख 4 लाख ले लूँगा, बिना बिजनेस को समझे, बिना बिजनेस को जाने अगर आप आ गए तो जो पैसा आपके पास था अगर वो एक बार चला जाता है, कॉन्फिडेंस लेके चला जाता है, सेकंड टाइम आप आते हो मार्केट में उसको रिकवर करने के लिए, जो पैसा आपने डाला है उसको रिकवर करने के लिए फिर आप वो राउंड राउंड घूमते रहते हो, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो पहला पॉइंट है कि नहीं, अगर एक बिजनेस के अंदर आना है तो वो फील्ड को इन डिटेल्स में जानो, उसके बाद डिसाइड करो आपको क्या करना है नहीं करना है, लेकिन समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है और that to be logically. Okay, तो और एक बार मैं आपको बता देता हूँ, जब भी आप ऑप्शन सेल करते हो, इमेजिन करो आप कॉल शॉर्ट किए हो, अभी हम लोग थोड़ा टर्म यूज करते हैं सी सेल अगर किए हो, अगर option basic buying selling call put at the money क्या होता है बिल्कुल नहीं पता, तो आप मेरा ऑप्शन बेसिक वाला सीरीज फॉलो कर सकते हो, उसके अंदर सी पी किस तरीके से ये सारे आपको पता चल जाएगा। अभी हम लोग ये सोचते हैं कि let's imagine आपने एक सी शॉर्ट किया है, सी शॉर्ट किया तो आपको कैसे कब पैसा मिलेगा, मार्केट इधर नीचे रहे आपको पैसा मिलेगा, या फिर मार्केट साइडवेज चला जाए तभी आपको पैसा मिलेगा, या फिर मार्केट मूव तो करे लेकिन स्लो एंड स्टडी जाए आपको पैसा मिलेगा। तो that means एक कंडीशन में आप लूज करोगे, मार्केट अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड आपने सी शॉर्ट किया है, that means आप नहीं चाहते मार्केट एक सर्टन कंडीशन के बाद ऊपर जाए, अगर इसके ऊपर निकल गया तो you going to make losses, ये आप लॉस करोगे। अगर मार्केट लेट से एक सर्टन कंडीशन के नीचे कहीं पे भी बना रहे, यहाँ पे बना रहे, साइडवेज जाए या फिर मार्केट नीचे क्लोज करे तो आपको प्रॉफिट मिलने वाला है। That means कहीं ना कहीं आपका जो प्रोबेबिलिटी है नियर अबाउट 65% के ऊपर आपका प्रोबेबिलिटी आ गया, क्योंकि दो जगह पे आपका प्रॉफिट मिल सकता है, एक जगह पे आप लॉसेस कर सकते हो। लॉसेस अनलिमिटेड हो सकता है, जैसे हम लोग सोचे जितना ऊपर जाएगा उतना ज़्यादा प्रीमियम बढ़ता रहेगा, अनलिमिटेड लॉसेस होगा एंड प्रॉफिट यहाँ पे लिमिटेड होगा। तो that means कहीं ना कहीं हम लोगों को थोड़ा सा रिस्क टू रिवॉर्ड में प्लान आउट करेंगे आने वाले टाइम में इन डिटेल्स में, फिर हम लोग रिस्क टू रिवॉर्ड सीखेंगे, ऑप्शन बाई का ऑप्शन सेलिंग का थोड़ा सा साइकोलॉजी सीखेंगे इन डिटेल्स में, विक्स एट the money क्या होता है, इन the money क्या होता है, इन डिटेल्स में सीखेंगे। तब आपको पता चलेगा कि नहीं कौन सा सेगमेंट में ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी मिल सकता है, कौन सा आपको सूटेबल कर रहा है, कौन सा segment ATM OTM in the money, इस सारे चीज़ों के ऊपर हम लोग सीख सकते हैं। लेकिन I hope ये प्रोबेबिलिटी के ऊपर आप इन डिटेल्स में ये पिक्चर माइंड में बिठा लो कि नहीं हाँ ऑप्शन सेलिंग में थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी हाई रहता है। बस आपको काम क्या करना है, लास्ट वीडियो के अंदर भी मैंने रिक्वेस्ट किया था, आपको काम करना है स्टॉप लॉस के ऊपर, स्टॉप लॉस आप लोगों को निकाल लेना है। ऑप्शन बाइंग में आपको काम करना है risk to reward at money management के ऊपर। इसके अंदर मनी मैनेजमेंट और रिस्क टू रिवॉर्ड थोड़ा सा ज्यादा काम नहीं करेंगे चलेगा, आने वाले टाइम में इसको डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको काम करना पड़ेगा stop loss and re entry के ऊपर। ये बहुत सारे लोग गलत फहमी में रहते हैं कि ऑप्शन सेल कर दो और भूल जाओ, नहीं, मेरे लिए री एंट्री मोस्ट फ्रीक्वेंट रहता है, मैं बहुत बार री एंट्री करता हूँ एंड एसएल बहुत लेता हूँ। तो ये दो टॉपिक के ऊपर हम लोग इन डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो पहला पॉइंट ध्यान में रखो, stop loss and re entry frequent रहता है, इसके ऊपर अगर फोकस करेंगे तो आपको रिस्क टू रिवॉर्ड मतलब जो आपका प्रोबेबिलिटी होता है वो मोर देन 60-65% से ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहता है। तो थोड़ा चांसेस are very high कि नहीं ऑप्शन सेलिंग में थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि नहीं पैसा यहाँ पे बन सकता है। I hope ये प्रोबेबिलिटी का सीरीज आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली को लाइक एंड शेयर करना, सो that कि आने वाले टाइम में मैं फिर ऑप्शन सेलिंग को धीरे धीरे हमको इन डिटेल्स में सीखेंगे। जब एक बार ये सीरीज खत्म हो जाएगा तब आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, हाँ ऑप्शन सेलिंग चलता कैसा है। दो चीज़ों के ऊपर हम लोग फोकस किए, एसएल री एंट्री, ये सारे कैसे काम करते हैं, फिर हम लोग सेटअप भी देखेंगे इन डिटेल्स में, हम लोग फिर सीखते जाएंगे। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही, thank you.